Hello friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आपको तो देखकर ही पता लग रहा हो कि आज हम क्या बनाने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, ये जो gajar ka halwa है बहुत ही टेस्टी, बहुत ही स्वादिष्ट, और देखिए कैसे बनाएंगे हम। तो बहुत ही मैं बताऊंगी आपको आसान तरीका जिससे कि आप आसानी से gajar ka halwa बना सकते हैं। तो देखिए गाजर को ना आपको लाल लाल गाजर लेना है, कस लेना है, उसको कद्दूकस कर लेना है बिल्कुल महीन बारीक वाला से। उसके बाद देखिए आपको कढ़ाई चढ़ा लेनी है, इसमें हम डाल देंगे दो चम्मच घी। घी में स्वादिष्ट बनती है हलवा, तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप घी का ही इस्तेमाल करें। दो चम्मच घी ले लेंगे हम। घी के मेल्ट होते ही हम डाल देंगे कसा हुआ गाजर। तो फ्रेंड्स यहाँ पर ना गाजर को कस कर ही लेना है आपको। तो यहाँ पर मैंने गाजर लिया था डेढ़ के जी। डेढ़ के जी गाजर को मैंने अच्छा से कस लिया है। उसके बाद देखिए आपको टोटल इसमें डाल देना है। तो अभी तो चलाने में फ्रेंड्स बनेगा नहीं, तो आप क्या करें, ढक्कन बंद कर दें और यहाँ पर फ्लेम को हाई कर दें। हाई फ्लेम पर यहाँ पर आप छः से सात मिनट के लिए छोड़ दें। और देखिए छः से सात मिनट के बाद आप इसे चलाएं। इससे क्या होगा कि गाजर जो है पानी छोड़ेगी और पानी छोड़ेगी तो ये गल जाएगी। तो जैसे जैसे ये गाजर जो हमारा पकेगा ना हलवा, तो वैसे वैसे इसकी क्वांटिटी जो है कम होती जाएगी। तो बस आपको इसी तरीके से करना है। फिर से आपको इसे ढक देना है। ढक कर अब इसको हम क्या करेंगे कि इसे हम दस मिनट के लिए और पका लेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए जैसे हमने पहले गाजर की क्वांटिटी कितना था, अभी देख सकते हैं आप कि कितना है। तो जैसे जैसे आप पकाएंगे तो वैसे वैसे गाजर की क्वांटिटी जो है कम होती जाएगी। फिर से इसे हम ढक देंगे और अब हम क्या करेंगे कि फ्लेम यहाँ पर मीडियम कर देंगे। अब मीडियम फ्लेम पर देखिए यहाँ पर आपको बीस मिनट के लिए पकाना है। तो यहाँ पर आप ढक ढक कर बनाएं या फिर ऐसे ही बनाएं, कोई दिक्कत नहीं है उससे। बस आपको क्या करना है कि गाजर में जो भी पानी है उसको ऑब्जर्व कर लेना है। तो देखिए मैंने बीस मिनट तक इसको पकाया है और फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि इसकी क्वांटिटी आधी हो गई है गाजर की। अब हम इसमें क्या करेंगे कि चीनी डाल देंगे। अब चीनी फ्रेंड्स यहाँ पर डाल देना है आपको। तीन सौ ग्राम मैंने चीनी लिया है डेढ़ के जी गाजर के लिए। तो इतना परफेक्ट मेजरमेंट है। अगर आप ज़्यादा मीठा खाना पसंद करते हैं तो चीनी की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं, कम खाना पसंद करते हो तो यहाँ पर चीनी की क्वांटिटी आप कम कर सकते हैं। अब जैसे ही आपने यहाँ पर चीनी डाला ना, वैसे क्या होगा देखिए चीनी जो है मेल्ट होती जाएगी। तो बस मेल्ट होती जाएगी तो आपको इसको और पकाना ही। देखिए आप कलर भी देख सकते हैं फ्रेंड्स कितना बढ़िया आ रहा है। तो जैसे जैसे गाजर को पकाएंगे ना और जैसे जैसे गाजर जो है पकती जाएगी, क्वांटिटी कम होती जाएगी, तो गाजर का जो कलर है, हलवा का हमारा कलर है, वो भी बहुत ही अच्छा आता जाएगा। तो ये देखिए हमने इसे दस मिनट के लिए चीनी डालकर पकाया है और आप देख सकते हैं कि ये जो है अभी सूखा सूखा जैसा हो रहा है। तो क्या करेंगे कि अब हम इसमें डाल देंगे दस मिनट के बाद दूध। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको फुल फैट क्रीम दूध लेना है। अगर आपके पास फुल फैट क्रीम दूध नहीं है, गाय का दूध है, तो आप क्या करें उसे कि मीडियम फ्लेम पर इसे आप कम से कम बीस मिनट के लिए छोड़ दें। तो क्या होगा कि दूध गाढ़ी हो जाएगी और ये खुद ब खुद फुल फैट क्रीम दूध बनकर तैयार हो जाएगी। तो बस यहाँ पर मैंने दूध का इस्तेमाल किया है, कितना, साढ़े सात सौ ग्राम मैंने दूध का इस्तेमाल किया है।
और अब आपको क्या करना है कि दूध डालने के बाद इसको अच्छे तरीके से हमें पका लेना है। तो क्या करें कि आप इसे ढक्कन से ढक दें। इससे क्या होगा ना कि खुशबू जो है बाहर नहीं, पूरा इसी में ऑब्जर्व कर लेगी। अब देखिए यहाँ पर आपको क्या करना है कि बस ऐसे ही ढक ढक कर आपको चला लेना है, मतलब मिक्स करते रहना है जब तक कि जो हमारा हलवा है सूख न जाए। तो फ्रेंड्स ये जो हलवा है ना हमारा, हलवा को बिल्कुल सुखा लेना है। सुखा देने से क्या होगा कि जो हमने दूध डाला ना ऊपर से, उससे क्या होगा कि मावा का टेस्ट आएगा बिल्कुल अच्छे तरीके से। तो अब अगर आपने इसे नहीं सुखाया ना तो क्या होगा कि ये हल्की सी गीली रहेगी हलवा, तो खाने का टेस्ट बिल्कुल भी अच्छा नहीं आएगा, फीका फीका सा लगेगा। तो इसीलिए मैं बोल रही हूँ कि पूरा आपको सुखा लेना है इसको, थोड़ी सी भी मॉइस्चर नहीं रहनी चाहिए। और ये देखिए इस तरीके से जब हो जाए तो देखिए बिल्कुल मैंने सुखा लिया है इसे। तो बस यहाँ पर मैं अब इसे पाँच मिनट के लिए और पकाऊंगी। तो पहले आप डाल दें इसमें दो चम्मच घी, दो चम्मच नहीं तो फ्रेंड्स यहाँ पर एक चम्मच भी घी डालें। लास्ट में घी ऐड करने से क्या होता है कि घी जो है अपना फ्लेवर छोड़ती है और बहुत ही अच्छी टेस्ट देती है। तो बस यहाँ पर अब क्या करेंगे कि हम घी डालकर अच्छे तरीके से भूनेंगे। देख सकते हैं आप कि गाजर का हलवा तो हमारा सूख चुका ही है। बस इसे हम पाँच मिनट के लिए ना और इसे पका लेंगे ताकि जो हमने घी डाला है वो भी अच्छे से अपनी खुशबू छोड़ दे, पूरे हलवे में अच्छे से मिक्स हो जाए। तो ये देखिए ढक कर मैंने पाँच मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ दिया था फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं आप। अब यहाँ पर क्या करेंगे ना कि फ्लेम को हम यहाँ पर बंद कर देंगे। बिल्कुल हमारा गाजर का हलवा बिल्कुल बनकर तैयार है। ये आप देख सकते हैं फ्रेंड्स कितना बढ़िया कलर आया है। तो फ्रेंड्स अगर आपने इस तरीके से ट्राई नहीं किया है तो प्लीज़ एक तरीके से आप ज़रूर ट्राई करें। ये देखिए आप कलर भी कितना बढ़िया आया है ना। तो आप भी इसी तरीके से बनाइए, खाइए और हमें बताइए कि आपकी रेसिपी कैसी बनी। और फ्रेंड्स आपको अगली रेसिपी किस वीडियो पर चाहिए हमें वो हमें ज़रूर कमेंट में बताइएगा, मैं वो आपके लिए ज़रूर लेकर आऊँगी। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं इसका कलर मैंने अभी चम्मच से निकाला है, थोड़ा सा ठंडा हुआ है, अभी बहुत गर्म ही है। और जब ये ठंडी होगी ना तो खाने में और भी अच्छा लगेगा। तो आप भी खाइए, बनाइए, एंजॉय करिए। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में।